दोस्तों आज मैं कुछ आपसे शेयर करना चाहता हूँ 31st of August को मेरे और मेरे परिवार के साथ एक घटना हुई जिसमें फोन पे और OLX के थुरू मेरे 80,000 रुपए चले गए मैं आपको ये वीडियो लास्ट देखिएगा मैं हर एक चीज आपको क्लियर करके बताऊँगा कि कैसे मेरे पैसे गए है मैंने OLX पे एक कूलर का एड डाला था जिसमें एक बंदे ने मुझे मैसेज किया कि आप अपना नंबर शेयर कीजिए मैं कूलर लेना चाहता हूँ उसका नाम राजीव शर्मा था मैंने उसको अपना नंबर दिया उसने मुझे कॉल किया वो बोला मैं लखनओ के महानगर से बोल रहा हूँ एक कपड़े का बैपारी है तो मैंने बोला ठीक है आप आईए और कूलर देख लेजे उसने बोला कि ठीक है मेरे दो स्टाफ जा रहे हैं गाड़ी लेके वो आपका कूलर ले लेंगे तो मैंने उनको बोला ठीक है और पेमेंट आप कैसे करेंगे तो उसने बताया कि मैं कैस तो नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मैं लखनाव से बाहर हूँ आप अपना फोन पे या गूगल पे का अकाउंट बताईए उस पे हम पैसा आपको ट्रांसपर कर देंगे तो मैं फोन पे गूगल पे यूज नहीं करता हूँ मैंने अपने वाइफ का नंबर मोबाइल नंबर उसको बताया फोन पे का उसने मुझे बोला ठीक है मेरे स्टाफ आपके घर के नीचे आ गए है मैं आपको दस रुपए पहले भेज के चेक कर लेता हूँ कि आपके अकाउंट में पैसा जा रहा है कि नहीं मेरी वाइफ ने जब उसने दस रुपए भेजा और उसने मेरी वाइफ को कॉल किया मेरी वाइफ ने उसको चेक करके बताया कि हाँ हमारे अकाउंट में दस रुपए आ गए है तो उसने मेरी वाइफ को बोला कि एक बेल आइकन है आपके होम स्क्रीन पे आप उसको क्लिक किजे मेरी भाइप ने वो बेल आइकन को क्लिक कर दिया क्लिक करने के बाद उसने बोला आप अपना अकाउंट चेक कर लीजे पैसे 10 रुपे आए हैं यानि जब हमने 10 रुपे चेक किया अकाउंट में तो 10 रुपे तो आ गए थे बट उसके just within 5 to 10 seconds हमारे अकाउंट से पैसे debited होने लगे 20,000, 30,000, 10,000 टोटल 80,000, 5 minutes के अंदर debit हो गया हमारे अकाउंट से मैंने उसको बोला कि आप हमारे अकाउंट से पैसे कैसे चले गए उसने बताया कि आपके पैसे आ जाएंगे ये गलती से आपके पास से debit हो गया है बट मेरी वाइफ रोने लगी और वो दौड के अपने SBI ब्राच में गई ये घटने के 15 to 20 minutes के अंदर हम SBI में रिपोर्ट कर दिया जाके जब SBI में रिपोर्ट किये तो डारेक्ट ब्राच मेनेजर ने ये बताया कि अब आपका पैसा नहीं मिल पाएगा मिन्स आप देखे भाईयों 15 minutes के अंदर अगर आप रिपोर्ट करते हैं तो ब्राच मेनेजर आपको ऐसा बोलते हैं कि आपका पैसा नहीं मिल पाएगा उन्होंने बताया कि ICICI कि आपके किसी खादा बुक में अकाउंट नंबर है उसमें पैसा गया है मेरी वाइफ तुरंट ICICI में गई ICICI से भी हम लोगों को कोई सपोर्ट नहीं मिला मिन्स आपका अगर पैसा चला गया तो आपको ना फोन पे सपोर्ट करेगा ना OLX सपोर्ट करेगा ना बैंक करमचारी सपोर्ट करेंगे कोई सपोर्ट नहीं करेंगे तो हमने फिर कंप्लेंड किया पुलिस में FIR दर्श कराई और FIR की कॉपी मैं इस वीडियो के नीचे शेयर करूँगा मैं बस यही बोलना चाहता हूँ भाईयों कि आप लोग फोन पे गूगल पे अब बिल्कुल भी यूज ना करें और एक खास बात बैंक ने मुझे ये बताया था कि आपका पैसा यूपी आई के तरू गया है हम यूपी आई को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते और अगर यूपी आई से पैसा जाता है वो कलाब के साथ हो जाएगा और एक खास बात लास्ट में जब उस बंदे ने फोन कट किया कट करने से पहले मुझे बत बोला था कि आपको जो करना है आप कर लिजे कोई मेरा कुछ भी गाड़ नहीं पाएगा और हम तो ऐसे डेली दसों लोगों को फूल बना रहे हैं और एक एक लाग किसी के डेल लाग रुपे लूटते हैं हमारे असी हजार चले गए इस कोरोना काल में बहुत मुश्किल से मेरे वाइफ ने कमाया था और आप समझ सकते हैं अभी कोरोना में कैसा हाल है देश में और इस टाइम पे असी हजार जाना बहुत बड़ी बात है हमारे लिए फ्रेंड्स मैं बस यही चाहता हूँ कि आप अपनों को और अपने परिवार को बचाएए इस फ्रॉट से क्योंकि अगर आपका पैसा चला गया तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे और हम मेरी वाइफ तो बहुत रोईंद हो दिन क्योंकि हम मेडिल क्लास फेमिली से हैं और असी हजार रुपे हमारे लिए बहुत बड़ा रकम है जोसको मैं आपसे शेयर नहीं कर पाऊंगा तो इसके लिए फ्रेंट्स हमारा हेल्प कीजिए और मैं ट्विटर पर ये वीडियो डालूंगा और किर्पया करके आप शेयर कीजिए इस वीडियो को तो शायद हमारे इस मुहीम से कोई और भी बच पाए और मैं चाहता हूँ कि भाई लोग बचें थैंक यू फ्रेंट्स थैंक यू फ्रेंट्स